दोस्तों, आज बैंक के दो अनमोल रत्नों के बारे में आपको बताऊंगा। इनको बड़े मियाँ छोटे मियाँ बोल लीजिए, राम लखन बोल लीजिए या जो बोल लीजिए, काफी सालों से इनकी सर्विस आप लेते आए हो। आज कुछ और नई चीजें इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखा करो, ये बहुत काम आने वाले वीडियो है आपको। राम राम भाइयों, मैं हूं थारा मैनेजर मनसब VitKund का स्वागत है आप सभी का। आगे बढ़ेंगे पर एक मीठी सी प्यारी सी पुरानी गुजारिश जरूर करेंगे। मेरे मुल्क के सम्मानित साथियों, चैनल को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि जहां वित्त है वहां वित्त कुंड है। ओम वित्ताय नमः। मेरे बंधुओं, आज का फाइनेंशियल एजुकेशन वित्तीय शिक्षा का टॉपिक है RTGS NEFT. तो सबसे पहले RTGS के बारे में बात कर लेते हैं। RTGS की फुल फॉर्म है रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट। दोस्तों, अगर RTGS के जरिए आपको कहीं पैसा भेजना है किसी बेनिफिशियरी को, तो कम से कम दो लाख रुपए होना जरूरी है। मैक्सिमम कितना भी आप रेमिट कर सकते हो, भेज सकते हो। चौबीस घंटे ये सुविधाएं आपको उपलब्ध है, मतलब twenty four into seven into three sixty five. पहले RTGS भेजने का कुछ टाइम होता था, लेकिन अब वो आरबीआई ने वो टाइम हटा दिया है। बस रात को ग्यारह बज के पचास मिनट पे एक दस मिनट का कट ऑफ लगता है। ठीक है दोस्तों, जब ये RTGS की ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है तो बाईस अंकों का एक utr number आपको मिलता है। वो utr number अगली पार्टी को आप प्रोवाइड करवा के, बेनिफिशियरी को आप प्रोवाइड करवा के आप बोल सकते हो, भाई हमने पैसा भेज दिया, आप अपने बैंक में इस utr number से चेक करवा लीजिए। ठीक है दोस्तों, ये रियल टाइम है, मतलब इसके लिए आपको कोई वेट नहीं करना। जैसे ही RTGS की ट्रांजैक्शन कंप्लीट हुई, अगले बेनिफिशियरी के खाते में क्रेडिट हो जाता है पैसा। ग्रोस सेटलमेंट है, मतलब ये वन टू वन बेस पे है, ये बैच में नहीं है। ठीक है दोस्तों, और जब RTGS आप भेजते हो तो इस पे आपको कोई फीस देनी होती है। वो फीस कितनी है मैं बता देता हूं आपको। अगर किसी और ने आपके खाते में पैसा भेजा है तो इनवर्ड RTGS का कोई फीस चार्ज नहीं है, लेकिन आप अगर किसी को पैसा रेमिट कर रहे हो तो उस पर आपको बैंक को फीस देनी होगी। वो फीस कितनी है जी मैं बता देता हूं आपको। अगर दो लाख से पांच लाख रुपए के बीच में अमाउंट है आपका, तो बैंक आपसे चौबीस रुपए पचास पैसे पर ट्रांजैक्शन ज्यादा से ज्यादा ले सकता है, जीएसटी एक्स्ट्रा है। और अगर अमाउंट पांच लाख से ऊपर है तो बैंक आपसे उनचास रुपये पचास पैसे ज्यादा से ज्यादा ले सकता है, जीएसटी एक्स्ट्रा है जी।
और जब आप पैसा रेमिट करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा 30 मिनट में अगले के खाते में पैसा क्रेडिट हो जाना चाहिए। अगर इतने टाइम में 30 मिनट में बैंक अगले के खाते में पैसा क्रेडिट नहीं कर पाता है, वो डिले हो जाता है, तो इसके लिए बैंक को, बैंक जो है आपको पेनल्टी के साथ पैसा वापस करेगा। और वो बैंक पर वो पेनल्टी कितनी होती है? रेपो रेट प्लस दो परसेंट। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं 50 करोड़ से ऊपर अगर किसी को पैसा भेजना है और वो नॉन इंडिविजुअल है, मतलब वो फर्म है या कंपनी है, तो उसको एक L E I legal entity identifier, ये नंबर जो होना उसके पास जरूरी है, ये Reserve Bank of India provide करवाता है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं NEFT की। NEFT की फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स फंड ट्रांसफर। इसमें ना तो मिनिमम अमाउंट होता ना मैक्सिमम अमाउंट होता, आप कितना भी पैसा अगले को रेमिट कर सकते हो। ये सुविधा भी आपको 24 घंटे जो है उपलब्ध है। रात को ग्यारह बज के पचास मिनट पे बस एक दस मिनट का कट ऑफ लगता है। ये RTGS की तरह नहीं होती, ये बैच में होती है। पूरे दिन में 48 बैच होते हैं, आधा आधा घंटा का गैप करके। मतलब अगर आप बैंक ए से बैंक बी में पैसा भेज रहे हो तो बैंक ए जब ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर देता है तो ये आरबीआई के एंड पे जाता है, वहां आधा आधा घंटा के बैच में जो है NEFT निकाली जाती है। ठीक है दोस्तों, अगला का खाता क्रेडिट कितनी देर में होगा? तो मैक्सिमम जो टाइम है, ज्यादा से ज्यादा जो टाइम है वो दो घंटे का टाइम होता है sir, B plus two hour. और अगर दो घंटे में बैंक नहीं अगले के खाते में क्रेडिट कर पाता तो वो वापस करेगा आपको, और दो घंटे से ज्यादा डिले करता है तो बैंक पेनल्टी के साथ आपको पैसा वापस करेगा। और पेनल्टी कितनी है जी? रेपो रेट प्लस दो परसेंट। ये एक नई चीज है जो आपको जानना जरूरी है दोस्तों। ये भी जब NEFT के जरिए भी आप पैसा भेज रहे हो तब बैंक आपसे फीस चार्ज लेता है, तो इनवर्ड NEFT का कोई चार्ज नहीं है। लेकिन अगर आप किसी को पैसा भेज रहे हो तो अगर पैसा धनराशि जो आप भेज रहे हो वो दस हजार से नीचे है, दस हजार तक है, तो बैंक आपसे ज्यादा से ज्यादा ढाई रुपए लेगा।
अगर वो दस हजार से ज्यादा हर एक लाख तक है तो बैंक ज्यादा से ज्यादा आपसे पांच रुपए ले सकता है जी। और अगर वो एक लाख से दो लाख के बीच में है तो बैंक जो है आपसे ज्यादा से ज्यादा पंद्रह रुपए ले सकता है। और अगर वो अमाउंट दो लाख से ज्यादा है तो बैंक ज्यादा से ज्यादा आपसे पच्चीस रुपए ले सकता है जी। ठीक है दोस्तों। और वॉक इन कस्टमर मतलब कोई आदमी बैंक में जाता है NEFT के जरिए पैसा रेमिट करने के लिए और उसका बैंक में खाता नहीं है, तो तब भी वो पचास हजार रुपए तक जो है पैसा अगली पार्टी को भेज सकता है। ठीक है दोस्तों। और एक इंडो नेपाल स्कीम है, उसके तहत NEFT से नेपाल में भी पैसा भेजा जा सकता है। ठीक है दोस्तों। RTGS NEFT भेजने के लिए आपको IFSC code जरूरी होता है आपके पास। अगली पार्टी का क्या क्या डिटेल होनी चाहिए? खाता नंबर, IFSC code, किस बैंक में खाता है, किस शहर में खाता है। ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ चीजें जो हैं आप, आपके पास होनी जरूरी हैं। आप इंडिया में एनआरई खाते से एनआरओ खाते में भी जो है NEFT के जरिए पैसा भेज सकते हो। तो दोस्तों ये हैं बैंकों के दो अनमोल रतन, राम लखन, बड़े मियां छोटे मियां, जो भी कह लीजिए। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो मेरे मुल्क के सम्मानित साथियों वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अंत तक देखा करो दोस्तों, ये बहुत काम आने वाले वीडियो हैं आपके। राम राम भाइयों, ऐसे ही और किसी वीडियो के साथ और किसी टॉपिक के साथ आप लोगों से रूबरू होंगे। तब तक के लिए राम राम।